जय हिंद। Hello, good evening to all of you. मेरे वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार बहुत स्वागत है। तो आज का वीडियो जो मैं लेके आया हूँ वो लेके ये आया हूँ कि 9 दिसंबर को अभी तवांग के अंदर एक झड़प हुई है चीन और भारतीय सैनिकों के बीच में। अब ये झड़पें, डोकलाम ले लो, गलवान ले लो, ये क्यों होती हैं, इसके पीछे पूरा क्या सिनेरियो है, यही लेकर के मैं आपके पास आया हूँ। तो आज अपन जो ये क्लास है ना अपनी, उसमें अपन ये पूरा मुद्दा समझेंगे कि चीन और भारत इन दोनों के बीच के अंदर ये असली प्रॉब्लम क्या है, असली मुसीबत की जड़ क्या है, ये, ये अपन इस वीडियो के अंदर आज समझेंगे। तो इस वीडियो के अंदर अपन ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए इसको अब अपन शुरू करते हैं। अब आप ये देखिए, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है ये नक्शा है india और China का। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये McMahon Line क्या है, बॉर्डर india China का क्या है। तो आप ये देखिए, ये और ये, ये तो है McMahon Line और ये है एलओसी। तो अब ये McMahon Line पूरी ये यहाँ से यहाँ तक, फिर ये नेपाल शुरू हो जाता है, फिर ये सिक्किम में ये इलाका, और उसके बाद में ये, ये हिस्सा यहाँ तक, बर्मा तक, ये है अरुणाचल प्रदेश। तो ये टोटल जो है ना, ये है 3500 किलोमीटर की। <clears throat> ये 3500 किलोमीटर की लाइन है। ये, ये इतनी बड़ी लाइन है और अभी भी मुसीबत की जड़ है ना, ये यही लाइन है। ठीक है, अब मैं इसको समझाता हूँ कि ये शुरू से अपन इसको लेके चलते हैं कि ये मुद्दा है क्या। अब आप ये देखिए, 1912 के अंदर, 1912 के अंदर चीन जो था ना और तिब्बत जो था, ये अलग-अलग देश थे। चीन और तिब्बत अलग-अलग देश थे। अब ये देखिए, ये तो है वाइट वाला पोर्शन है india, ये यहाँ से ये पूरा, ये पूरा एरिया ये है Tibet और ये है China. आप ये देखिए, अगर ये Tibet आज अलग कंट्री होता तो भारत और China का बॉर्डर मिलता ही नहीं और ये इतने प्रॉब्लम्स भी क्रिएट शायद नहीं होते।
तो अब ये कहानी शुरू होती है 1912 से। अब 1912 तक Tibet और भारत जो थे ना, वो अलग-अलग देश थे। तो हुआ क्या कि उस वक़्त india के अंदर शासन किसका था? ब्रिटिश का। उस वक़्त शासन था इंग्लैंड वालों का, ब्रिटिश कॉलोनी था india. तो उस वक़्त अंग्रेज़ों ने भी कोई जहमत नहीं उठाई और नेपाल, नेपाल को तो वैसे भी कोई दिक्कत नहीं थी, नेपाल भूटान को, और Tibet को जो था ना, Tibet को भी कोई ऐसे इशू नहीं था india के साथ, क्योंकि वहाँ पे भी मठ के लोग रहते, बिल्कुल सीधे साधे होते हैं, उनको भी कोई तकलीफ़ नहीं थी। पर हुआ क्या, पर हुआ ये कि यहाँ पे इलाका है तवांग, यहाँ पर ये इलाका है तवांग। यहाँ पर 1914 के अंदर क्या हुआ कि एक मठ निकल गया। मठ, बुद्ध, बहुत लोगों का मठ होते हैं, मठ निकल गया। तो जब मठ निकल गया ना <clears throat> तो Tibet वालों ने ये बोला कि साहब अब इस लाइन को बताना पड़ेगा कि आपका हमारा बॉर्डर क्या है, क्योंकि अरुणाचल के अंदर भी करीब करीब वही बुद्ध को फॉलो करते हैं जो Tibet के अंदर फॉलो करते हैं, जो नेपाल में फॉलो करते हैं और जो भूटान के अंदर फॉलो करते हैं। तो इस लाइन का आना बहुत ज़रूरी है। तो उस वक़्त 1914 के अंदर ये लोग हरकत के अंदर आए और उस वक़्त जो यहाँ पे Tibet एक स्वतंत्र था, Tibet ये ध्यान रखना स्वतंत्र राज्य था, राज्य मतलब एक प्रॉपर कंट्री था स्वतंत्र। उस टाइम के अंदर क्या था कि यहाँ पे एक ब्रिटिशर थे जिनका नाम था मैकमोहन, सर मैकमोहन। उन्होंने Tibet से अपने एक प्रतिनिधि को बुलाया, Tibet के एक प्रतिनिधि को बुलाया, क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री थी, तो Tibet के एक प्रतिनिधि को बुलाया और शिमला के अंदर, यहाँ पर शिमला के अंदर इनकी बैठक हुई। किसकी? india की, British India, Tibet की और China की। क्योंकि Tibet एक कमज़ोर था और Tibet जो था वो india China के बीच के अंदर था, एक सैंडविच के जैसे, तो दोनों देशों का होना इसमें बहुत ज़रूरी था और इसकी लाइन जो है वो india से मिल रही थी, तो india का तो होना बहुत ज़रूरी था ही। तो वहाँ पर ये डिसाइड हुआ कि ये एक McMahon Line खींच दी जाएगी, McMahon Line खींच दी जाएगी और अरुणाचल प्रदेश जो हिस्सा है उस टाइम के अंदर अरुणाचल प्रदेश जो था ना वो नीफा था, नीफा के नाम से जाना जाता था, नीफा के नाम से। नीफा मतलब है <clears throat> north east frontier एजेंसी, नीफा के नाम से अरुणाचल प्रदेश जाना जाता था। ठीक है, आई कहानी समझ में। तो उस वक्त ये डिसाइड हुआ कि भाई <clears throat> ये McMahon Line जो बनाई जा रही है ये ही भारत और तिब्बत का बॉर्डर होगा। कौन सी McMahon Line? ये यहाँ से ये पूरी यहाँ तक, ये पूरी यहाँ तक, ये पूरी यहाँ तक, ये McMahon Line है, ये ही बॉर्डर कहलाएगा। ठीक है, पर इसके अंदर भी एक पेच फंस गया। पेच क्या फंस गया कि China ने इसको मानने से इनकार कर दिया और वो उस बैठक में से चले गए। वो जो तीन जनों की शिमला में बैठक हो रही थी उसमें से वो चले गए। उसके बाद में क्या हुआ कि ये जो पूरा india का मानचित्र था, ठीक है, पूरा जो मानचित्र था इसको दुनिया के सामने पेश किया गया और पूरी दुनिया ने अरुणाचल प्रदेश को india का ही हिस्सा माना, इसको पूरा india का हिस्सा माना, india का हिस्सा माना। ये कब हुआ? पूरे मानचित्र जब दिखाया गया, ये दिखाया गया था 1935 के अंदर। 1935 के अंदर india ने ये पूरा हिस्सा जो है पूरी दुनिया को दिखा दिया और ये <coughs> भारत के नक्शे में आ गया और दुनिया से इसको मान्यता मिल गई। अब क्या होता है कि चीन जो है ना, चीन की जो विस्तारवादी नीति है, चीन ने क्या किया 1950 के अंदर, 1950 के अंदर पूरा Tibet, पूरा Tibet जो है वो अपने कब्जे में ले लिया। ये पूरा Tibet अपने कब्जे के अंदर ले लिया। अब चीन चाहता था कि tawang उसका हिस्सा रहे, जो कि तिब्बती बौद्ध के लिए काफ़ी अहम है, चीन ये चाहता था। पर दुनिया के सामने पता लग गया था कि अरुणाचल प्रदेश और tawang भारत का ही हिस्सा है। तो इसी चक्कर के अंदर क्या हुआ कि उसने उन्नीस सौ बासठ के अंदर एक युद्ध छेड़ा। अब उन्नीस सौ बासठ के अंदर वो युद्ध क्यों हुआ था ये भी मैं आपको डिटेल के अंदर बताता हूँ कि 1962 के अंदर इंडिया China वॉर क्यों हुआ था। देखो, इसके कुछ एक रीज़न है। 1962 वॉर के कुछ रीजंस हैं, ये किस कारण से ये वॉर हुआ था, तो अपन शुरू करते हैं। ठीक है, नंबर एक, बॉर्डर इशू।
चीन जो है ना वो इस बॉर्डर को, McMahon Line को बॉर्डर नहीं मानता है। तो सबसे पहला लड़ाई का कारण था ना वो यही था। <coughs> नंबर दो, नंबर दो है भारतीय क्षेत्र में सड़क बनाना। अब यहाँ पर देखिए एक पेज फंसता है कि उन्नीस सौ चौवन के अंदर road making by China in 1954, ठीक है। अब देखो ये मुद्दा क्या फंसता है यहाँ पे कि उन्नीस सौ चौवन के अंदर चीन ने शिनजियांग से Tibet, इनका एक इलाका है शिनजियांग से Tibet तक इन्होंने एक रोड बनाई <clears throat> जो कि अक्साई चीन से होती है। ये वाला इलाका है, यहाँ से इन्होंने एक रोड बनाई शिनजियांग तक। अब ये रोड यहाँ से तो कोई दिक्कत नहीं थी, पर ये जो इलाका है ना ये india का है, कश्मीर का इलाका है, लद्दाख का इलाका है, <clears throat> लद्दाख का इलाका है। तो यहाँ पर भारत ने कड़ी आपत्ति जताई कि भैया तुमने यहाँ पे रोड बनाई कैसे। और उस वक्त इंडियन आर्मी भी देखो कमज़ोर थी, इंडियन आर्मी या india भी इतना इकोनॉमिकली साउंड नहीं था, तो इन्होंने पुरजोर तरीके से उठाया मुद्दा कि भाई तुमने ये रोड क्यों बनाई। तो दूसरा मुद्दा जो लड़ने का था ना बॉर्डर के अलावा, वो था रोड मेकिंग ऑफ China. कहाँ से कहाँ तक? शिनजियांग और Tibet. शिनजियांग इनका एक इलाका है, शिनजियांग को Tibet से जोड़ने के लिए इन्होंने अक्साई चीन से एक रोड बनाई थी, ठीक है। उसके बाद में क्या हुआ, 1959 में दलाई लामा, दलाई लामा जो है वो Tibet से उठ करके india के अंदर आ गए धर्मशाला में, और यहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने उनका बहुत गर्मजोशी से स्वागत किया। और जब उनका ये स्वागत किया ना, और वो दरअसल क्या था, वहाँ की एक गवर्नमेंट को, Tibet की एक गवर्नमेंट को एक तरीके से india से बैठ करके, एग्जाइल गवर्नमेंट थी वो, जिसको india से बैठ के रन कर रहे थे, जो कि उस वक्त चीन को बहुत बुरी लगी कि आप Tibet के और हमारे मुद्दे में आप क्यों पड़ रहे हैं। तो तीसरा मुद्दा था दलाई लामा, ठीक। अब चौथा मुद्दा, चौथा मुद्दा था फॉरवर्ड पॉलिसी।
फॉरवर्ड पॉलिसी क्या थी 1960 के अंदर? 1960 के अंदर ये था, भारतीय सेना को मैकमोहन रेखा के साथ और अक्साई चीन के सीमावर्ती क्षेत्रों पर कब्जा करने के लिए पंडित नेहरू जी ने बोला था। और इसी फॉरवर्ड पॉलिसी को रोकने के लिए चीन तत्पर बैठा हुआ था, चीन उसको रोकना चाहता था, क्योंकि वहाँ पे पंडित नेहरू ने बोल दिया था कि फॉरवर्ड पॉलिसी के तहत सेना को मैकमोहन रेखा के साथ और अक्साई चीन के साथ में सीमावर्ती क्षेत्रों पर कब्जा करना था। यानी वो नेहरू जी बिल्कुल क्लियर थे कि भैया वहाँ जाओ, बॉर्डर के ऊपर जो भी इलाका है उस पर कब्जा करो और अपने सैनिकों को वहाँ बैठाओ तो बॉर्डर अपने आप क्लियर हो जाएगा। इससे भी चीन चिढ़ा हुआ था और चीन जो है इस चीज़ को दबाना चाहता था। <clears throat> उसके अलावा 1959 से 61 तक बहुत ही झड़पें हुई थी, मतलब स्मॉल वॉर। स्मॉल वॉर मतलब समझा आप, हिंसक झड़पें छोटी मोटी, जैसे तवांग में हुई, 200 आदमी, 300 आदमी, 600 आदमी और यहाँ की छोटी सी बटालियन ने आपस में पत्थरबाजी करी, ये करी, वो करी, तो ये सब वहाँ पे हो रहा था। एक रीज़न ये भी था। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट था वो था मैप। 1958 के अंदर चीनी सरकार द्वारा एक आपत्तिजनक मैप जो है ना वो इशू करा गया था, जिसके अंदर उसने लद्दाख का कुछ हिस्सा, इसके अलावा नेफा का हिस्सा, नेफा मैं आपको बता चुका हूँ north east frontier agency, Ladakh का कुछ हिस्सा और नेफा यानी अरुणाचल प्रदेश का काफ़ी हिस्सा अपने अंदर दिखाया गया था। China ने एक मैप इशू किया था जिसकी भी हमने विरोध की थी। तो ये सब जो है ना, ये सब जो जड़ थे ये 1962 वॉर की, 1962 वॉर की मेजर रीज़न थे होने के। अब ये 1960 वॉर के अंदर india जो है ना उसको हार मिली थी। 1960 में india, india लूज, india को हार मिली थी। और india को हार मिलने के कई कारण थे, उसमें सबसे प्रमुख कारण जो था ना वो था एयरफोर्स का यूज़ नहीं लेना। एयरफोर्स का इस्तेमाल नहीं लेना, ये एक सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि उस समय China की जो एयरफोर्स थी ना वो इतनी प्रॉपर तरीके की नहीं थी जितनी india की थी, और india ने उसका बिल्कुल भी यूज़ नहीं लिया। अगर वो लेते तो शायद हम वो <clears throat> जीत जाते। अब उसमें क्या हुआ कि इन्होंने ये वाला अक्साई चीन का जो इलाका है ये अपने कब्जे में ले लिया और वो यहाँ आसाम तक, आसाम तक, आसाम तक China आ गया। ये पूरा China आ गया, यहाँ पे China आ गया। और China ने फिर <clears throat> अपने आप ही संघर्ष विराम की घोषणा कर दी। और संघर्ष विराम की घोषणा करने के बाद में उसने सबसे बड़ा स्टेप क्या लिया था, उसने सबसे बड़ा स्टेप ये लिया कि उसने आसाम को और अरुणा अरुणाचल प्रदेश को और tawang को इसको छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया। पर अक्साई चीन को वो आज तक कब्जे में लिए बैठा है, जिसको हम सी ओ के कहते हैं या अक्साई चीन कहते हैं। इसको उसने छोड़ दिया और ये अभी तक लिए बैठा है। अब इसको छोड़ने के पीछे कारण ये था कि इंटरनेशनल जो नक्शा था या इंटरनेशनली जो हर जगह अप्रूव हो गया था ना, उसके अंदर आसाम है या अरुणाचल प्रदेश है, ये india का हिस्सा माना गया है पूरी दुनिया ने। अगर वो यहाँ पे बैठ जाता ना तो उसके ऊपर कई प्रतिबंध लग जाते। पर ये वाला जो हिस्सा जो मैंने आपको बताया, ये अक्साई चीन वाला, इसके ऊपर कोई किसी कोई किसी को कुछ भी बोलने वाला नहीं था, इसलिए उसने ये इलाका अपने कब्जे में कर लिया। आई कहानी समझ में? <clears throat> इसके अलावा ये जो था, और भी चीज़ें हुई थी इस बीच के अंदर, जैसे कि अब जब इसने अक्साई चीन को कब्जे में ले लिया तो और अरुणाचल प्रदेश में आ गया था, वो आसाम तक आ गया था। तो आसाम पे आने के बाद में उसने इंडियन सैनिकों को कहा कि आप 20-20 किलोमीटर पीछे चले जाइए और हम वॉर ख़त्म करते हैं। तो india वालों ने कहा पहले ही 60 किलोमीटर अंदर घुस चुके हो, अब हम और 20 किलोमीटर पीछे चले जाएं, कौन ऐसा करता है। उसके बाद उसने फिर लड़ाई शुरू की और अरुणाचल को और अच्छे तरीके से अपने कब्जे में ले लिया, पर कुछ टाइम के बाद में उसने फिर सीज़ फायर कर दिया और अरुणाचल और आसाम को छोड़ दिया। असली कहानी तो ये थी। और कब्जे में इसने सी ओ के लेके रखा हुआ है। अब बात करते हैं अपन प्रॉपर, अब अपन बात करते हैं प्रॉपर tawang की, कि ये tawang का इशू क्या है। ठीक है, ये तो मैंने आपको पूरी कहानी ये बता दी है कि इंडिया China McMahon Line का इशू क्या है। अब मैं आपको बताता हूँ tawang का इशू क्या है। अब ये राजधानी ईटानगर जो है ना, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर। ईटानगर।
ईटानगर से 450 किलोमीटर की दूरी के ऊपर है तवांग। ठीक है, अब ये तवांग कहाँ पर है? ये तवांग आपके पड़ता है यहाँ, ये है तवांग। और ये पूरा पूरा माउंटेनियस रीजन है, पूरा पहाड़ ही पहाड़, पहाड़ ही पहाड़, <clears throat> पहाड़ी पहाड़ यहाँ पर है। अब इसके अंदर पता है ये China इस तवांग को क्यों चाहता है? क्योंकि तवांग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है। सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर बुद्धों का एक सबसे बड़ा मठ, मठ जो है ना वो यहाँ पर है, सेकंड सबसे बड़ा। अभी तिब्बत की एक राजधानी है ल्हासा, ल्हासा राजधानी है। ल्हासा के अंदर इनका सबसे बड़ा मठ है। दूसरा मठ जो है ना वो तवांग के अंदर है, दूसरा मठ इनका तवांग के अंदर है। तो वो ये कहता है कि भैया इन दोनों की संस्कृति एक ही है, तो ये तब तिब्बत का हिस्सा है तवांग, पहली चीज। और वो कहता है कि ये है नॉर्थ, नॉर्थ तिब्बत और इसको बोलता है साउथ तिब्बत, उसका ये कहना है। इसके अलावा वो ये कहता है कि भैया तुम अरुणाचल प्रदेश हमको दे दो और अक्साई चीन तुम ले लो, ये तो जावे China के पास और ये जाए india के पास। तो india इस चीज़ को बिल्कुल भी मानने को तैयार <clears throat> नहीं है। और वैसे तवांग के ऊपर ही जो है ना वो उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई तवांग पे भी थी, एक वो रीज़न भी था। इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है यार, यहाँ पर हिल इस तरीके से माउंटेन है कि अगर आप इसके ऊपर यहाँ China यहाँ आ जाता है ना इस जगह पे, तो वो साउथ की तरफ से भी तिब्बत पे नज़र रख सकता है, अक्साई चीन की तरफ से भी तिब्बत पे नज़र रख सकता है और ऊपर से भी तिब्बत पे, यानी तिब्बत बेचारा पूरा घिर गया है यहाँ पे, ये पूरा घिर गया है तिब्बत China से। इसलिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। और फिर यहाँ पे वो बैठेगा ना यहाँ पर, तो यहाँ से उसको चिकन नेक पे नज़र रखने के लिए भी बहुत आसानी हो जाएगी। चिकन नेक तो जानते हो ना आप, सिलीगुड़ी कॉरिडोर, चिकन नेक, ये है चिकन नेक, ये है चिकन नेक, ये चिकन नेक।
अब ये गलों, ये तवांग केस हुआ क्यों अभी 9 दिसंबर को, यानी 600 या 300 से शायद 600 सैनिक जो थे यहाँ पे गतिरोध हुआ, ये हुआ क्यों? दरअसल क्या था, सर्दियाँ आने वाली है, सर्दियाँ आने वाली तो हर सैनिक जो है इतनी हाइट के ऊपर गश्त लगाते हैं, तो यहाँ पे अपना एक बेस कैंप बना रहे थे, बेस कैंप जिसके अंदर टेंट वगैरह होता है, आग जला सकते हो आप, अंदर बैठ सकते हो, कर सकते हो। जब वो बेस कैंप यहाँ बना रहा था ना, तो China को इसमें आपत्ति थी, China को इसके अंदर दिक्कत थी, तो उन्होंने इसी गतिरोध के चक्कर में यहाँ पे झड़पें करी है, इसी गतिरोध में झड़पें यहाँ पे करी है। तो आज के वीडियो में इतना ही। मेरे हो आप लोगों को समझ में आया होगा और नहीं आया होगा तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ लीजिए। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल ज़रूर बजाएं, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद।